बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स करके पूछा था कि उनके फ़ोन में सैमसंग smart view का ऑप्शन चल नहीं रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको शो करेंगे कि क्या क्या रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से आपके फ़ोन में जो सैमसंग smart view का ऑप्शन है वो चल नहीं रहा है। दो तीन चीज़ें पहले मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग smart view यूज़ होता है स्क्रीन मिररिंग के लिए। जैसे मेरे फ़ोन में स्क्रीन आपको दिख रही है, सिमिलर स्क्रीन आपको अगर किसी अदर डिवाइसेस में स्क्रीन कास्टिंग में या टीवी में या सिमिलर किसी फ़ोन में दिखानी है तो आप इस फीचर्स का यूज करेंगे जिस फीचर्स का नाम है सैमसंग smart view. तो ये एक्सटर्नली डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं, जितने भी सैमसंग के फ़ोन है रिसेंटली अपडेटेड, जितने भी अच्छे फ़ोन है नए नए, उन फ़ोन्स में ये सारे फीचर्स ऑलरेडी इस्टेब्लिश है, बस उसको हमें प्रॉपरली यूज़ करना है। और ये यूज़ नहीं हो रहा है या फिर ये ऐप्स वर्क नहीं हो रहे, ये फीचर्स वर्क नहीं हो रहे, इसके पीछे रीजंस क्या है, यही आज हम इस वीडियो में देखने वाले। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि सबसे पहले आपको आपके फ़ोन्स को अपडेट रखना है। फ़ोन को अपडेट रखने का मीनिंग होता है कि हमने जितने भी रिसेंटली अपडेटेड software से, पैचेस से, जितने भी नए चेंजेस है, जितने भी सिस्टम में कुछ फीचर्स इस्टेब्लिश किए गए नए, वो सारे फीचर्स हमने अपने फ़ोन में डाले हैं। सो, इसका यूज़ हम कर सकते हैं। अगर ये फीचर्स हमारे फ़ोन में नहीं होंगे तो हम इसका यूज़ नहीं कर सकते, इसलिए हमेशा आपको आपके फ़ोन्स को अपडेटेड रखना इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं सॉफ्टवेयर अपडेट्स पे क्लिक करता हूँ, मैं चेक करेगा कि मेरा लास्ट जो अपडेट है वो नाइन फरवरी का है और मैंने मॉर्निंग में चेक किया था ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को कि मेरा फ़ोन अप टू डेट है। तो आज के डेट में मेरा फ़ोन अपडेटेड है। सो ये एक फीचर से यहाँ पे क्लियर हो गया। अभी मुझे बात करनी है आपको सैमसंग के smart view के ऑप्शंस के। तो यहाँ पर मैं जैसे स्क्रॉल डाउन करता हूँ, स्क्रॉल डाउन करने के बाद मुझे यहाँ पर यहाँ पर मैं इंटरनेट बंद कर रहा हूँ, इसका कोई रीज़न नहीं। जस्ट स्क्रॉल डाउन करने के बाद मुझे यहाँ पे सर्च करना है smart view का ऑप्शंस। बहुत सारे लोगों का smart view का ऑप्शंस ऊपर के बटन सेक्शंस में हिडन रहता है, ऊपर के सेक्शंस में। तो जस्ट आपको वहाँ पे टिक करना है और उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और उसको डन करना है। तो ये चीज़ आपको वहाँ पे करनी है। अगर आपका फ़ोन वहाँ पे हिडन में है तो जैसे मैं नीचे सर्च कर रहा हूँ अपर बटन्स में, तो मुझे सैमसंग smart view का ऑप्शन यहाँ पे दिख गया गाइस कि यहाँ पर मेरा सैमसंग smart view का ऑप्शन है। यहाँ पे क्या बता रहा है, फोन विद अदर डिवाइसेस या फिर अदर डिवाइसेस को आपके फोन के साथ मिररिंग करनी है। तो ये दोनों भी ऑप्शन है वाइस वर्सा कि आप दोनों भी चीजें कर सकते हो। बट इसके लिए कुछ कंडीशंस है, जैसे मैंने आपको बताया, मैं आपको दिखा देता हूँ कि सेटिंग्स में जाने के बाद जैसे इसमें स्मार्टफोन के ऑप्शंस में दिखाता हूँ तो यहाँ पे मेरा smart view का जो ऑप्शंस है वो यहाँ पे अपडेटेड है। रिसेंटली अगर मैं सेटिंग्स पे यहाँ पे ऑप्शंस पे क्लिक करूँ तो मेरा ये फोन अप टू डेट है, सारी चीजें है, सारे परमिशंस ओके, ये भी आपको चेक करना है। दूसरी चीज यहाँ पे मैंने हमेशा आपको कही है कि यहाँ पे आप जब किसी टीवी के साथ या किसी अदर डिवाइसेस के साथ स्क्रीन शेयरिंग करेंगे तो यहाँ पे आपको जो साइज़ है या फिर जो एस्पेक्ट रेशो है, जो भी डायमेंशन रेशो होता है विड्थ बाय हाइट का, वो रेशो भी वहाँ पे मेंटेन कर सकते हो। मोबाइल छोटा होता है तो टीवी पे भी वो छोटा दिखता है। अगर आप चाहे तो उसको बड़ा कर सकते हो, उसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं, सिंपल सी बात है, आप कर सकते हो आपके एंड में। और जो डिस्कनेक्टिंग का इशू आता है बीच बीच में, वो डिस्कनेक्टिंग का issue because of software updates की वजह से आ सकता है। तो यहाँ पे लिखा है make sure that your device you want to connect is updated to latest operating या फिर latest software versions to avoid connections problem. तो अगर आपका फ़ोन, मैंने पहले ही कहा है, अपडेटेड नहीं है सिस्टम्स के साथ, तो आपको ये दिक्कत हो सकती है कि आपका जो smart view का ऑप्शन है वो हालांकि प्रॉपर तरीके से चले या ना चले, इसमें थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। सो, जो smart view not working है, smart view के ऐप्स नॉट वर्क कर रहे हैं, फ़ोन में smart view का ऑप्शंस नहीं चल रहा है, इन सारे प्रॉब्लम्स के पीछे सिंपल सा रीजंस हो सकता है आपका फ़ोन अपडेटेड नहीं या फिर फीचर्स में ये आ, सही तरीके से आपने कनेक्ट नहीं किया है, एस्पेक्ट रेशियो सही तरीके से नहीं दिया, सारी चीज़ें यहाँ पे हो सकती है जो आपको वहाँ पे चेक करनी है।